हिंदू धर्म में सावन के पवित्र महीने का विशेष महत्व है। इस बार साल 2022 में सावन का पवित्र पर्व 14 जुलाई दिन गुरुवार को आरंभ हो रहा है और 12 अगस्त 2022 दिन शुक्रवार को समाप्त होगा। सावन के महीने में चारों ओर हरा भरा दिखाई देता है। शिव मंदिरों में भोलेनाथ के भक्तों की भीड़ नजर आती है। इतना ही नहीं, सावन माह में सुहागिन महिलाएं भी हरे रंग के कपड़े, हरी चूड़ियां, गहने आदि सब पहनकर सावन महीने को उल्लास के साथ मनाती हैं। वह शिव मंदिरों में पूजा व जलाभिषेक के लिए जाती हैं। सावन का पावन महीना शुरू होते ही बाजारों में हरी चूड़ियां चारों ओर सजा दी जाती हैं। आखिर क्या है हरी चूड़ियों का विशेष महत्व, वह क्यों पहनी जाती हैं हरी चूड़ियां सावन में, आइए जानते हैं इसके बारे में। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करिएगा। मान्यताओं के अनुसार सावन माह में भगवान शिव को चढ़ाए जाने वाले बेलपत्तर व धतूरे का रंग हरा होता है। देवों के देव महादेव को हरा रंग प्रिय माना गया है, क्योंकि भगवान शिव शंकर जी प्रकृति के बीच ही रहते हैं, वही उनका निवास है। यही कारण है कि महिलाएं भी हरे रंग की चूड़ियां पहनकर, वस्त्र पहनकर भोलेनाथ को प्रसन्न करने की कोशिश करती हैं और साथ ही हरी चूड़ियों को सुहागन का प्रतीक माना गया है। हरा रंग खुशहाली का प्रतीक होता है। सावन में जितना महत्व शिव को जलाभिषेक का होता है, उतना ही हरे रंग का भी होता है। महिलाएं हरे रंग को प्रकृति से जोड़कर भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए हरे रंग के कपड़े, गहने व चूड़ियां पहनकर शिव मंदिरों में जाती हैं और भोलेनाथ के दर्शन कर भगवान शिव की प्रिय वस्तुएं दूध, बेलपत्तर, गंगाजल, शहद, धतूरा, पुष्प आदि सभी वस्तुएं अर्पित कर भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त करती हैं। सावन माह में हरियाली तीज को भी धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन महिलाएं व्रत रखती हैं, पूजन करती हैं व अपने परिवार के खुशहाल जीवन की भगवान भोलेनाथ जी से कामना करती है। दी गई जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा।